चलिए जी, इसमें देखिए कैसे करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, है ना। बेटा you eight की बात करी जाए, पहले हम देखेंगे you eight किसके आइसोमॉर्फिक होता है। तो बेटा you eight जो आएगा ना वो आइसोमॉर्फिक होता है। देखो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, you to की पावर एन जो होता है वो आइसोमॉर्फिक होता है सुन Z two into Z two power N minus two के आइसोमॉर्फिक होता है ना। तो बेटा यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो you eight जो है वो हमारे पास हो रहा है you to की पावर थ्री और ये आइसोमॉर्फिक होता है Z two into Z two power three minus two, that is Z two cross Z two. और बेटा ये होता है के फोर, है ना। क्या होता है बेटा? के फोर। मतलब आपसे ये बोला जा रहा है कि एफ के फोर से के फोर जा रहा है, है ना। और जब भी खुद खुद के साथ अगर जा रहा है और वो आइसोमॉर्फिज्म है तो उसको बोलते हैं automorphism. मतलब आपको यहाँ पे ये लिखाना है कि automorphism ऑफ के फोर कितना होगा, और automorphism ऑफ के फोर जो होता है वो हमारे पास एस थ्री होता है, है ना। अब आपसे पूछा रहे कितने होंगे, तो आपको इसका ऑर्डर पूछ रहा है, है ना। तो ऑर्डर जो आएगा वो हमारे पास कितना आएगा student six, student C option correct हो जाएगा। क्लियर है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
तो कैसा लगा आपको ये वीडियो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए, और ऐसे और भी वीडियोस अगर आप देखना चाह रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहां जाके आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और यहां जाके जो और भी वीडियोस हैं और भी अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस हमने यहां पे सॉल्व करा रखे हैं तो वो आप यहां पे जाके देख सकते हैं और यहां पे जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.